हेलो जी, good morning good morning friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे से होंगे, एकदम मस्त होंगे। तो आज मैं आई हूँ बाबा जी के पास आपके उन सवालों का जवाब लेके जो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछते हैं। अभी मैंने एक दो दिन पहले आपसे एक वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने आपको नज़र उतारने के तरीके के बारे में बताया था, लेकिन उसमें काफ़ी सारे लोगों के ये कमेंट आए हैं कि मैम अगर हम घर पे अकेले रह जाते हैं तो हम खुद की नज़र कैसे उतारें। कई बार ऐसा होता है कि कोई भी हमारे आसपास नहीं होता और हमें लगता है कि हाँ हमें नज़र लगी है, लेकिन हम उसको खुद से कैसे उतारें जिससे हमें किसी दूसरे की ज़रूरत ना पड़े। तो ये देखिए बाबा जी यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अपने कपड़े धुल रहे हैं, मतलब कलर कर रहे हैं बाबा जी। कौन सा? बम्बैया। हाँ बम्बैया कलर बताया बाबा जी ने। तो ये जो वाइट कपड़े होते हैं ना उसमें इस तरह का भगवा कलर हो रहता है, उसे बम्बैया कलर बोलते हैं शायद। तो उसको डालकर ये देखिए इस तरह से कलर कर रहे हैं अपनी धोती को, अपने कुर्ते को। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं नज़र के बारे में। कुछ लोग तो देखिए इसे अंधविश्वास मानते हैं, मानते ही नहीं है, लेकिन एक बात मैं पक्का कहती हूँ, कुछ तो देखिए ज़रूर है राजा महाराजाओं के ज़माने से, या हम जब छोटे छोटे थे ना तो किसी की दादी या नानी ने शायद कोई भी ऐसा बच्चा रहा होगा जिसके माथे पे काला टीका ना लगाया हो। और वो काला टीका क्यों लगाया जाता था बच्चों के? इसलिए कि उसे नज़र ना लगे। या हम जब मकान वगैरह बनाते हैं ना तो एकदम भूत जैसा आदमी बाहर लटका लेते हैं। क्यों लटका लेते हैं? इसीलिए तो लटकाते हैं ना कि कोई भी हमारे जो घर है उस पर बुरी नज़र ना डाले। तो कोई भी ऐसा ट्रक वगैरह आपको नहीं मिलेगा जिसके पीछे लिखा ना हो कि बुरी नज़र वाले तेरा मुंह काला। तो देखिए यार, कोई ना कोई तो ये इसमें कुछ ना कुछ तो है। तो जिसे मानना है वो माने, जिसे ना मानना है वो ना माने। कई बार आपने देखा होगा कि जब हम कभी अच्छे से कपड़े पहनते हैं ना और कोई हमें अगर टोक देता है कि अरे वाह आज तो तुम बहुत अच्छे लग रहे हो, और वैसे ही हमारा बदन टूटने लगता है, ऐसा लगता है कि हमें एकदम बुखार सा आ गया है। तो माँ, दादी, नानी, काकी जो भी है सब बोलते हैं अरे इसको नज़र लग गई है। बहुत सारे ऐसे उदाहरण आपको देखने को मिल जाएंगे, शायद आपके साथ या आपके घर में किसी के साथ या बच्चों के साथ भी हुआ होगा ऐसा। तो इससे जो मैंने पहले वीडियो शेयर किया था उसमें मैंने आपको बताया था किस तरह से हम अपने घर में घर वालों की नज़र उतार सकते हैं। लेकिन चलिए बाबा जी से पूछते हैं हम खुद की नज़र कैसे उतारें।
नमक सात फेरा उतारे और नाली में फेंक दे। सात फेरा नमक को उतारे और नाली में फेंक दे।
तो आपको शायद समझ में नहीं आया होगा क्योंकि पीछे से बहुत शोर आ रहा था। तो चलिए मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए इस तरह से हमें नमक ले लेना है, या फिर आप डेली वाला नमक ले लीजिए, ठीक है। ये मैंने डेली यूज़ में जो हम नमक लेते हैं ना पिसा हुआ, वही है ये। तो देखिए इस तरह से चाहे ये पिसा हुआ ले लीजिए या डेली वाला ले लीजिए, ठीक है। आपको बहुत सारे नुस्खे सबने बताए होंगे। कोई कहता है नींबू उतार के चौराहे पे रखाओ, कोई कहता है चौराहे पे जाके मिर्ची और कपूर और लौंग जलाइए, कुछ भी मत कीजिएगा। ये सब करने से ना आपको बाधाएं ख़त्म तो नहीं होंगी और ज़्यादा लग जाएंगी, इस बात को याद रखना आप। क्योंकि चौराहे पे टोटका कोई भी करना या फिर कोई भी जलती हुई चीज़ रखना कभी भी मत रखिएगा किसी के भी कहने से, ठीक है। ये एकदम साधारण नुस्खा मैंने आपके साथ बताया है बड़े बूढ़ों वाला, इसीलिए मैंने बाबा जी से आपके लिए ये कहलवाया है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात।
ये देखिए इस तरह से हमें सात बार अपने ऊपर से उतार लेना है क्लॉकवाइज, ठीक है। इस तरह से लेने के बाद आप घर में कोई भी नाली हो, मतलब ये देखिए ये बहता हुआ पानी, मतलब इसमें से जो पानी जाएगा ना वो घर के बाहर निकल जाएगा। तो ये देखिए उतरा हुआ ये नमक है, इसको हम इस तरह से लेंगे और अब हम नल को खोल देंगे और इस नमक को हमें बहा देना है। तो इस तरीके से आप खुद की भी नज़र उतार सकते हैं अकेले अपनी आप, या फिर आप अपने घर में किसी को भी नज़र लग गई है तो इस तरीके से उसकी भी नज़र उतार सकते हैं। तो ये पुराने ज़माने से चला आ रहा है और ये बड़े बुजुर्गों द्वारा बताया हुआ है, एकदम सेफ है, इससे आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचने वाला है। बाकी चौराहे वगैरह पे आप कुछ करेंगे ना तो आपका हो सकता है नज़र तो नहीं सही हो, लेकिन आपको और ज़्यादा बाधाएँ जो है वो चिपक जाए, इसलिए बिल्कुल भी ऐसा मत कीजिएगा। मैं अपने चैनल में हमेशा ऐसी ही बातें आपको बताने की कोशिश करती हूँ जिससे आपका कुछ भी नुकसान ना हो। मेरे चैनल पे आपको बड़े बूढ़े वाली वो बातें मिलेंगी जो आजकल हम भूलते चले जा रहे हैं। और आप अगर चाहते हैं कि आपको कभी भी नज़र लगे ना तो आप राम रक्षा पहनिए। राम रक्षा पहनने से कोई भी जादू, कोई भी टोना, कोई भी मंत्र, कोई भी नज़र असर नहीं करती है। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी, आप वहां जाके राम रक्षा लिख कर अपने गले में पहन सकते हैं। और ये जो जिस राम रक्षा की मैं आपको बात बता रही हूँ ना, वो मैंने खुद अपने गले में पहना हुआ है। आप किसी भी वीडियो में आपको उठा के देख लीजिए, मेरे गले में एक काला रंग का धागा होगा, उसमें वो राम रक्षा है। मुझे आज तक कोई भी परेशानी इस तरह की नहीं हुई है, ना मेरे बच्चों को ऐसा कोई भी होता है। मैं अपने बच्चों को भी पहनाती हूँ। तो आज के इस वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में उसको क्लियर कर सकते हैं। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। साथ ही चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जल्दी फिर से मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ, तब तक जुड़े रहिए वरदान पकवान से, सबसे सीधा सबसे सरल। Thank you everyone, bye bye.